Hindustan Copper का स्टॉक जो है अपने 52 वीक हाई से अभी 41 परसेंट के डिस्काउंट पे मिल रहा है। इसकी 26 नवंबर को जो क्लोजिंग हुई थी एक सौ पंद्रह रुपये पचहत्तर पैसे पे हुई थी। इसका 52 वीक हाई जो था एक सौ छियानवे रुपये पचहत्तर पैसे था। 52 वीक लो इस स्टॉक का अड़तीस रुपये पैंसठ पैसे था। इस कंपनी के स्टॉक का फेस वैल्यू पाँच रुपये है। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन डिक्रीज हो गई ग्यारह हज़ार एक सौ तिरानवे करोड़ हो गया है। कंपनी का dividend yield zero point three zero है। अगर रिवेन्यू की बात करते हैं तो रिवेन्यू इसका एक हज़ार सात सौ छियासी करोड़ है। नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट कंपनी जो है 2020 में लॉस में थी पाँच सौ अड़सठ करोड़ की, लेकिन 2021 में प्रॉफिट आई में आके 110 करोड़ प्रॉफिट हो गया है इस कंपनी का। ईपीएस की बात करते हैं तो एक रुपये उन्नीस पैसा इसका ईपीएस है। रिटर्न ऑन इक्विटी की देखते हैं हम लोग तो टेन पॉइंट इलेवन परसेंट है। डेट टू इक्विटी अगर देखते हैं कंपनी का तो वन पॉइंट ज़ीरो फोर है। अगर कंपनी के सेल्स देखते हैं तो सितंबर 2021 में सेल इंक्रीज होकर चार सौ चार सौ चौंसठ करोड़ हो गया है। इस कंपनी का प्रॉफिट जो था नेट प्रॉफिट 67 करोड़ है। अगर इस कंपनी का बैलेंस शीट देखते हैं तो रिजर्व एंड सरप्लस जो है कंपनी का 626 करोड़ है। इस कंपनी के पास टोटल फिक्स एसेट 1501 करोड़ के है और टोटल करंट एसेट जो है 809 करोड़ के हैं। अदर एसेट जो 527 करोड़ के हैं। अगर कैश फ्लो देखते हैं तो कंपनी के पास 601 करोड़ जो है कैश है। इस कंपनी के अगर हम लोग सी यू आर ओ सी ई देखते हैं तो seven point eight two percent है। अगर लिक्विड करंट रेशियो देखते हैं तो zero point eight eight percent है। Quick ratio zero point six nine percent है। और three three years C A G R sales अगर देखते हैं हम लोग तो चार हज़ार एक सौ सत्ताईस परसेंट है। Three years C A G R net profit अगर देखते हैं तो नौ सौ पचास पॉइंट नाइन्टी परसेंट है। कंपनी का अगर हम लोग पी ई देखते हैं तो हंड्रेड पॉइंट फाइव ज़ीरो है। पी एस देखते हैं अगर हम लोग तो सिक्स पॉइंट वन नाइन है। तो आप देख सकते हैं इस कंपनी का स्टॉक जो है अभी डिस्काउंट पे ट्रेडिंग कर रहा है। इस स्टॉक का अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखते हैं हम लोग तो 66.14 परसेंट जो है प्रमोटर्स के पास स्टेक है, डी एफ I I के पास 1.07 परसेंट है, डी I I के पास 17.02 परसेंट है, पब्लिक के पास 15.76 परसेंट है और अदर्स के पास 0.01 परसेंट स्टेक है इस कंपनी। इस स्टॉक ने अपने शेयर होल्डर्स को तीन महीने में zero point three zero percent का रिटर्न दिया हुआ है। अगर ईयर टू डेट देखते हैं तो eighty nine point two nine percent का रिटर्न दिया हुआ है। वन ईयर में one hundred eighty nine percent का रिटर्न दिया हुआ है। अगर थ्री ईयर में देखते हैं तो one hundred thirty five percent का रिटर्न दिया हुआ है अपने शेयर होल्डर्स को। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं अभी ये स्टॉक जो है डिस्काउंट पे मिल रहा है, ठीक है। आप इस स्टॉक पे नज़र रख सकते हैं, अगर आपके प्राइस पे मिलती है तो आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं फ्यूचर के लिए। Thank you very much for watching this video.